नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE में आपका स्वागत है। मैं Aakash Kumar आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई वीडियो, जिसमें हम बात करेंगे भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के बारे में, जो 25 अप्रैल अठारह सौ बहत्तर को लागू हुई थी। चलिए दोस्तों प्रारंभ करते हैं। क्रमांक 9 सन अठारह सौ बहत्तर उद्देशिका संविदाओं से संबंधित विधि के कतिपय भागों को परिभाषित और संशोधित करना समीचीन है, अतः एतद द्वारा यह निम्नलिखित रूप में अधिनियमित किया जाता है। प्रारंभिक धारा एक कहती है संक्षिप्त नाम। यह अधिनियम भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर कहा जा सकेगा। विस्तार प्रारंभ, इसका विस्तार जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय संपूर्ण भारत पर है और यह अठारह सौ बहत्तर के सितंबर के प्रथम दिन को प्रवृत्त होगा। व्यावृत्ति, इसमें अंतर्विष्ट कोई भी बात एतद द्वारा अभिव्यक्त रूप से निरसित न किए गए किसी स्टेट्यूट, अधिनियम या विनियमन के उपबंधों पर, व्यापार की किसी प्रथा या रूढ़ि पर अथवा किसी संविदा की किसी प्रसंगति पर जो इस अधिनियम के उपबंधों से असंगत ना हो, प्रभाव ना डालेगी। धारा दो निर्वचन खंड। इस अधिनियम में निम्नलिखित शब्दों और पदों का निम्नलिखित भावों में प्रयोग किया गया है। जब तक कि संदर्भ से प्रतिकूल आशय प्रतीत ना हो। प्रस्थापना प्रस्ताव का कहती पॉइंट नंबर का में प्रस्थापना प्रस्ताव को परिभाषित किया गया है। जबकि एक व्यक्ति किसी बात को करने या करने से प्रवृत्त रहने की अपनी रजामंदी किसी अन्य को इस दृष्टि से संज्ञापित करता है कि ऐसे कार्य या प्रवृत्ति के प्रति उस अन्य की अनुमति अभिप्राप्त करे, तब वह प्रस्थापना करता है, यह कहा जाता है। धारा दो खा कहती है वचन। जबकि वह व्यक्ति जिससे प्रस्थापना की जाती है उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञापित करता है, जब वह प्रस्थापना प्रतिगृहित हुई कही जाती है। प्रस्थापना प्रतिगृहित हो जाने पर वचन हो जाती है। धारा दो गा कहता है वचनदाता या गिरीता के बारे में। प्रस्थापना करने वाला व्यक्ति वचनदाता कहलाता है और प्रस्थापना प्रतिगृहित करने वाला व्यक्ति वचनगिरीता कहलाता है। धारा दो घा कहता है प्रतिफल के बारे में। जबकि वचनदाता की वांछा पर वचनगिरीता या कोई अन्य व्यक्ति कुछ कर चुका है या करने से विरत रहा है या करता है, या करने से प्रवृत्त रहता है या करने का या करने से प्रवृत्त रहने का वचन देता है, तब ऐसा कार्य या प्रवृत्ति प्रवृत्ति या वचन उस वचन के लिए प्रतिफल कहलाता है। करार अणा कहता है ई हर एक वचन और ऐसे वचनों का हर एक संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल हो करार है। व्यतिकारी वचन चा एफ कहती हैं वे वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल या प्रतिफल का भाग हो व्यतिकारी वचन कहलाते हैं। शून्य करार छा छा कहता है वह करार जो विदितः प्रवर्तनीय ना हो शून्य कहलाता है। क्रमशः अधिनियम क्रमांक तीन सन उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा प्रतिस्थापित, दूसरा अधिनियम क्रमांक दस सन उन्नीस सौ चौदह द्वारा निरसित। धारा दो जा कहती है, धारा दो जा में संविदा को परिभाषित किया गया है। वह करार जो विधितः प्रवर्तनीय हो संविदा है। प्रस्ताव के लिए नियंत्रण मैक्सर्स प्रस्ताव के लिए नियंत्रण मैक्सर्सन मैक्सर्न बनाम अपन्ना हार्वे बनाम कैसी के मामले में प्रस्ताव के लिए नियंत्रण के बारे में बताया गया है। धारा दो जा कहती है संविदा के बारे में, वह करार जो विधिता प्रवर्तनीय हो संविदा है। धारा दो झा कहता है शून्यकरणीय संविदा के बारे में, वह करार जो उसके पक्षकारों में से एक या अधिक के विकल्प पर तो विधि द्वारा प्रवर्तनीय हो, किंतु अन्य पक्षकार या पक्षकारों के विकल्प पर नहीं, शून्यकरणीय संविदा है। धारा दो अंगा कहता है शून्य संविदा के बारे में। शून्य संविदा क्या है? जो संविदा विधिता प्रवर्तनीय नहीं रह जाती वह तब तक शून्य हो जाती है जब वह प्रवर्तनीय नहीं रह जाती है। सामान्य प्रस्थापना लाल लालमन शुक्ला बनाम गौरीदत्त के मामले में कहा गया था। कार्लेल बनाम स्मोक बाल कंपनी के बारे में, हरभजन लाल बनाम हरिचरण के मामले में भी कहा गया था। भारतीय संविदा अधिनियम अठारह सौ बहत्तर में कुल 238 धाराएँ हैं। यह 1 सितंबर अठारह सौ बहत्तर में बनकर तैयार हुआ था तथा सन भारतीय संविदा अधिनियम 25 अप्रैल अठारह सौ बहत्तर को लागू हुआ था। हमारे PAHALWAN GURUDEEN GROUP of group of college के चैनल को सब्सक्राइब करें।